हेलो बच्चों, Radius Classes 247 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं विभाज्यता का नियम का सीरीज। तो आज के इस वीडियो में बच्चे पढ़ने वाले हैं 9 से कोई भी संख्या कैसे डिवाइड हो सकता है, यानी कि Divisibility Rule फॉर 9। तो चलिए पहले इसका रूल्स देखेंगे, उसके बाद हम लोग सोल्व करेंगे क्वेश्चंस को। यहाँ पे आप देख सकते हो बच्चे क्या है कि यदि किसी संख्या के सभी अंकों का जोड़ 9 से विभाजित हो जाता है तो वह संख्या पूर्ण रूप से 9 से विभाजित होगा। यानी कि if the sum of all digits of a number is exactly divisible by 9 then the whole number will be also divisible by 9। चलो समझ में अगर नहीं आया तो हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से समझने का कोशिश करते हैं। अभी देखिए यहाँ पे क्या है, हमारे पास एक बड़ा सा नंबर दिया हुआ है, इसको 9 से डिविजिबल है कि नहीं हमें पता तो ऐसे चलेगा नहीं, इसको जब तक डिवाइड नहीं करेंगे। लेकिन शॉर्ट ट्रिक क्या है आप समझो, क्या करना है, सभी डिजिट्स को सम करके चेक कर लेना है कि कितना आ रहा है। सभी डिजिट को अगर सम करते हैं बच्चे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितना होने वाला है। तो आप देखो 5 4 9, 9 4 13, 13 और 5 हो गया आपका 18, 18 में 9 जोड़ेंगे तो 27 होगा, 27 में 0 जोड़ेंगे तो टोटल 27 आएगा, यानी कि 27 आएगा। 27 को आप समझते हो कि 9 से डिविजिबल होता है, 9 से डिविजिबल कितना मरतबे, 3 मरतबे डिविजिबल हो जाता है, यानी कि हमें ये 100% चांस यहाँ पे बनता है कि ये 9 से डिविजिबल बिल्कुल होगा। तो चलिए आपको एक बार आपके तसल्ली के लिए चेक करके दिखा देता हूँ कि ये सच में 9 से डिविजिबल है या ऐसे ही बोल रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो 5 4 4 5, ठीक है, 4 5 9 0, यही है ना। तो इसको आप क्या करते हो, 9 से डिवाइड करने की कोशिश करते हो। चलिए 9 से डिवाइड करते हैं यहाँ पे, तो 9 से डिवाइड करेंगे, 9 6 54 <clears throat> हो जाएगा बच्चे। तो 54 यहाँ पे आप देख सकते हो ये कट गया पूरा, 4 उतारेंगे नहीं लगेगा, 0 उतारेंगे यहाँ पे 5 हो गया, 9 5 45 हो गया, यानी कि ये भी आपका कट गया। अब उसके बाद फिर क्या बचा, तो 9 बचा, तो 9 1 टाइम्स में आपको देख सकते हो 9 कट जाएगा और 0 बच गया तो 0 लास्ट में उतार दो, यानी कि ये पूरा का पूरा संख्या इतना बार में 9 से कट गया। चलिए अब दूसरा भी एग्जांपल चेक करके दिखा देता हूं आपको। ये देखिए इसमें क्या है, सम आप करिए, सम करिए तो 2 + 2 4, 2 6, 6 2 8 1 9, यानी कि 9 हो गया। 9 को आप 9 से डिवाइड करते हो 1 टाइम में लग जाता है। तो आप यहां से चेक करते हैं इसको कि ये पूरा का पूरा संख्या 9 से डिवाइड हो रहा है कि नहीं। 4 2 है और 1 1 है, काट के देखते हैं। तो 9 से लगाएंगे, 9 दूना 18 होगा बच्चे, तो 18 का 4 बच जाएगा यहाँ से, 2 उतारिए तो 9 चौका 36, यानी कि 36 लिखने पर यहाँ पे 6 बच जाता है। फिर 2 है तो 9 सते 9 6 54, 9 6 54, 9 सते 30 ज़्यादा हो जाएगा, 9 6 54 यानी कि 54, यानी कि 12 में से 4 गया तो आपका बच जाएगा 8, यहाँ पे कट जाएगा और 1 उतार दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 9 9 81, यानी कि 81, यानी कि आप ये भी देख सकते हैं यहाँ पे कट गया। तो आप डायरेक्ट चेक करोगे ऐसे, ठीक है, कि ये 9 से डिविजिबल है कि नहीं। सभी का सम कर देना है, देखना है कि 9 से डिविजिबल है कि नहीं। अगर इसको चेक करके दिखाना है कि सच में हो रहा है कि नहीं, आपको तसल्ली नहीं हो रहा है तो आप इसके हिसाब से करके चेक कर सकते हो। I hope ये रूल आपको समझ में आ गया। जैसे कि 3 का रूल होता है कि 3 में भी वही होता है कि सभी डिजिट्स को जोड़ देते हैं और देखते हैं कि 3 से डिविजिबल होता है कि नहीं। अगर वो पूरी तरह से 3 से डिविजिबल हो जाता है तो पूरा संख्या भी आपका 3 से डिविजिबल हो जाता है। I hope ये बात आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो हमने आपके लिए कुछ होमवर्क रखा है, आप इसको घर पे जाओ, बनाओ, इसको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखो, ठीक है, ओके, कि ये कौन कौन सा संख्या 9 से डिविजिबल है या नहीं। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है बच्चे तो इसे अपने दोस्तों के साथ Share कीजिए और हो सके तो Comment और Like Share सब्सक्राइब करने के बाद आप और भी क्या कर सकते हैं, Comment लिखिए कि और भी वीडियोज आपको ऐसा चाहिए या नहीं चाहिए। तो चलिए बच्चे मिलते हैं अगले अपडेट्स में, तब तक के लिए good bye, take care, thanks lot, जय हिंद, वंदे मातरम।